सब्सक्राइब कीजिए Swaad Delhi By Mehrab को और बेल आइकन दबाइए सबसे पहले वीडियो।
अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बहुत ही आसान और सिंपल सी रेसिपी लेके आए हैं। जैसे कि ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही है, ज़्यादा टाइम हम रसोई में नहीं दे पा रहे हैं। ऐसे में अगर आपके यहाँ मेहमान आ जाएं तो आप मीठे में बना सकती हैं Ande ki kheer, या कहा जा सकता है Ande ka halva, या आप इसे कोई भी नाम देना चाहें, एक डिलीशियस सी रेसिपी है मेरी ये। तो बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से बन जाती है और सर्दियों में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है। तो आप सब लोग इसे ट्राई एक बार ज़रूर कीजिएगा।
टेस्टी के साथ में बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और बहुत ही आसान मेथड से है। सिर्फ पाँच मिनट में बनकर ये तैयार हो जाती है और टेस्टी खाने में तो बहुत ही ज़्यादा होती है। चार अंडे हैं तो चार ही चम्मच मैं चीनी ले रही हूँ, इतने हिसाब से बेस्ट है ये। और 200 ग्राम बॉयल दूध है, मैंने दूध गर्म करके ठंडा करके लिया है। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकती हैं, ये बिल्कुल परफेक्ट बैठेगी। इतनी चीनी इसमें बिल्कुल परफेक्ट बैठेगी। देसी घी का यूज़ करेंगे हम। देसी घी में इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा खुलकर आता है। ये मैं देसी घी ले रही हूँ, इसमें से दो चम्मच मैं देसी घी यूज़ करूँगी। अब हम शुरू कर देते हैं बनाना। तो चलिए, ये हमने गैस ऑन कर दी है। एक पैन हमने ले लिया है। हलवा बनाते समय ध्यान रहे पैन हमारा बिल्कुल साफ़ होना चाहिए। अक्सर हम तड़का वगैरह दाल में कुछ लगा देते हैं, उसका टेस्ट आ जाता है, या मिर्च का अंडा कुछ भी हम मिर्च वाला कोई चीज़ पका लेते हैं तो मीठे अंडे के अंदर उसका टेस्ट आ जाता है। तो बर्तन का ज़रूर ख्याल रखें।
मैंने भी बहुत ही साफ़ करके ये रगड़ा है ताकि इसका टेस्ट बिल्कुल ख़राब ना हो। और इसमें डाल दिया है मैंने दो चम्मच पूरे भर कर देसी घी। अगर आपके पास देसी घी है तो आप इसी का यूज़ करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट खुलकर आएगा। ना तो आप नॉर्मल घी भी यूज़ कर सकते हैं। इसे हम हल्का सा गर्म करना है, बल्कि ये तो थोड़ा तेज़ ही गर्म हो गया है। हल्के से तेज़ गर्म करने पर ही हम अंडे इसमें ऐड कर देंगे सारे एक साथ। फ़ौरन ही उसमें ऐड कर देंगे चीनी और जल्दी जल्दी हाथ से बिल्कुल स्लो फ्लेम पर ये आपको थोड़ी देर पकाना है। बहुत ही तेज़ी के साथ अंडा पकता है, तो इसीलिए थोड़ी देर पकाने के बाद जब इसमें लम्स से पड़ जाए थोड़ा सा हम दूध ऐड कर देंगे। सारा दूध एक साथ नहीं डालना है, फिर से हमें एक दो बार चलाना है। और अब आपको अपनी चूल्हे की फ्लेम मीडियम कर लेनी है। फिर थोड़ा सा और ऐड कर देंगे।
एक बार फिर से हम इसे चलाते हुए पकाएंगे। जिस टाइम आप ये Ande ki kheer बना रहे हो, चूल्हे पर हो, तो इसका बहुत ज़्यादा आपको ख्याल रखना है। आंच मीडियम और लो करते ही रहना है और इसी पर पूरा ध्यान देना है, क्योंकि अंडा बहुत ही जल्दी से चिपकता है। ये देखिए इसमें लम्स से पड़ने लगे हैं। अब हम आंच को फुल पे कर देंगे। इसका दूध का जो हमारा पानी सा है एक्स्ट्रा, जो दूध हमने डाला है, उसे हमें खुशक करना है। तो हमें तीन मिनट फुल आंच पर इसे पकाना है। सारा टाइम छः से सात आठ मिनट से ज़्यादा नहीं लगते हैं। मैंने वीडियो स्किप नहीं की है, बहुत ही कम की है। और तीन से चार मिनट में ही देखिए सारा ही पानी इसका जो हमने दूध डाला था, पानी नहीं बल्कि दूध कहा जाएगा, वो बिल्कुल खुशक हो चुका है। देखिए हल्का हल्का सा घी भी नज़र आ रहा है। हमें बिल्कुल इसे खुशक नहीं करना है, क्योंकि फिर ये अच्छा नहीं टेस्ट देगा। ये बिल्कुल रबड़ी खीर की तरह टेस्ट देगा अगर आप इस तरीके से इतने इसी मेथड से आप अंडा बनाएंगे। आपने अंडा बहुत बनाया होगा अलग-अलग तरीके का, मीठे का, नमकीन, ब्रेड का, लेकिन एक बार ये खीर जैसा स्वाद इसका बना के देखिए, इसका टेस्ट बिल्कुल रबड़ी खीर की तरह आएगा आपका। ये देखिए इतना हमें इसका पानी सोखना है कि मैंने आपको पानी दिखा रही हूँ कि इतना इसके अंदर रहना चाहिए। घी नज़र आ जाए हल्का हल्का सा, तभी हम इस फ्लेम को बंद कर देंगे। ये बिल्कुल मेरा तैयार हो चुका है। ये देखिए इतना पानी सा, ये इतना हमें चाहिए। अगर हम इसे खुशक कर देंगे तो टेस्ट इसका ख़राब हो जाएगा। बस अब हम इसे सर्व कर देंगे। ये देखिए बहुत ही तरीके का आपने अंडा खाया होगा, एक बार मेरे इस तरीके से बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। और सर्दियों में तो चार चांद लग जाते हैं अगर अंडा जैसी कोई चीज़ हमें मिल जाए तो। ज़रूर से अपनी फैमिली को दीजिएगा बनाकर। आपके घर मेहमान आए हैं और डिलीशियस सी कोई मिठाई बनाना चाहते हैं, कोई मीठी सी चीज़ सबको पसंद आती है अक्सर, तो दो से तीन मेहमान आए तो उनके लिए इतना बहुत है कि आराम से वो मुँह मीठा कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही टेस्टी बना हुआ है। तो ज़रूर से मेरी रेसिपी को पसंद अगर आपको आ रही है तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा। मैं ऐसी न्यू न्यू रेसिपी अक्सर अपने चैनल पर लाती रहती हूँ, लेकिन बहुत टाइम से मैंने अपना काम बहुत स्लो कर दिया है, क्योंकि मैं जो चाहती हूँ रिस्पॉन्स वो मुझे नहीं मिल रहा। आप लोग अगर मेरे साथ जुड़े रहें, मेरे साथ लाइक सब्सक्राइब करते रहें, तो शायद मैं आप लोगों को ऐसी नई नई रेसिपी अक्सर लाती रहूँ। तो ज़रूर से मेरे हौसला अफजाई करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।